ऐसे किस्टना दोस्तों स्वागत आपका अमारी यूट्व चैनल एस्टलोजी में दोस्तों हुली दोजार वाइस का सुम मोहुर्त तिथी वारता इसके फायदे और लाव हम आपको बताएने जा रहे हैं हुली के दिन आपको क्या करने से जो है आपके किस्मत के ताले खोल जाएगे क्योंकि हुली का दिन जो है वो उपाई करने के लिए विसेस माना जाता है हुली का त्योहार चैत्रमास के क्रिश्न पक्ष की पतिविदा तिथी को मना जाता है इस बार होली जो है वो 18 मार्च 2022 को मनाई जाएगी होली से आर दिन पहले ही ओलाष्टक लग जाएगा 10 मार्च से होलाष्टक लगेगा इस दोरान किसी भी तरेके के सुब कारे नहीं किये जाते होली से एक दिन पहले होली का दहन की परंपरा है पहलगुन मास्क के पुर्णिमा के दिन बुराईपुरा अच्छाई की जीत के रूमें déjà जाता है अब जानते हैं कि इसका सुब महुर्थ क्या है तो होली का दहन का सुब महुर्थ 17 मार्च गुरवार हुली का दहन सुमोहुर्ट रात 9 बज कर 20 मिनट से देर रात 10 बजे तक रहेगा अब इसकी विदी क्या है हुली का दहन में किसी भी पेड़ की साखा को जमीन में गार कर उसे चारों तरब लकड़ी कड़े या उपले से ढख दिया जाता है इस इन सारे चीजों को सुब महुर्ट में जलाये जाता है अब जानते हैं कि हुली में करने वाले इसे इस उपाय क्या है जिसे आपको काफे सारा फाइदा होने वाला है तो दोस्तों पहला है अगर आप अपने जीवन में कुस नया पाना चाहते हैं तो खुली के दिन भगवान सिव की विदी विधान से पुजा करें अईशा करने से मनो कामनाई पूर्ण होती है दोस्ता है घर की सुकसं मुर्दी के लिए परिवार के प्रतेग सदस्य को खुली का दहन में घी में भिगोई हुई तो लोंग एक बताशा और एक पान का पता अवश्य चड़ाना चाहिए साथ ही खुली की ग्यारा प्रिक्रिमा करते हुए खुली में सुके नारियल की जलती है उसमें पापड़ सेंकर खाएं इससे शरीर को कई स्वस्त प्राप्त होते हैं सारे रोग मिठ जाते हैं और चौथा है हुली का धहन के समय उलिका की साथ प्रिक्रमा करें इससे अच्छे पुण्ने प्राप्त होता है आखरी और पांचवा हम आपका बता रहे हैं क कि हुली के दिन से शुरू करके वजरंग बान का चालिस दिन तक नियमित पाठ करने से भी आपकी हर मनों कामना होगी वो यह तिये हुली से संबंदित उस महत्वपन उपाई जिससे करने से आपकी जीवन में आवसे ही सकारात्मा प्रभाव पढ़ेगा आसा है वीडियो प